नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। कलयुग के प्रत्यक्ष भगवान वेंकटेश्वर बालाजी की कथा। दोस्तों, वेंकटेश्वर का अर्थ है, वे का अर्थ है पाप और कट का अर्थ है दूर करने वाला, अर्थात वेंकट का अर्थ है पापों को दूर करने वाले और ईश्वर का अर्थ है भगवान। इसीलिए वेंकटेश्वर का अर्थ पापों को दूर करने वाले भगवान। कलयुग में भगवान विष्णु तिरुपति में वेंकटेश्वर स्वामी के नाम से अवतरित होकर भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। उत्तर भारतीय भगवान वेंकटेश्वर को बालाजी कहते हैं। भगवान वेंकटेश्वर बालाजी के अवतार धारण करने की कथा प्रसंग। हर युग में भगवान विष्णु के अवतार हुए और प्रत्येक अवतार के पीछे एक कहानी है। भगवान के वेंकटेश्वर अवतार की कथा इस प्रकार से है। द्वापर युग की समाप्ति और कलयुग के आरंभ होने पर एक बार ब्रह्मा जी ने नारद जी से कहा कि कलयुग में सारा संसार अशांति और असत्य में डूब जाएगा। कलयुग में भगवान नारायण ने अवतार धारण नहीं किया है, इसीलिए तुम अपने कौशल से ऐसा कोई उपाय करो जिससे भगवान भूलोक में अवतार धारण करें। पिता की बात सुन नारद जी भूलोक में गंगा जी के किनारे आए, जहाँ समस्त ऋषिगण एकत्रित होकर जन कल्याण के लिए एक विशाल यज्ञ कर रहे थे। नारद जी ने मुनियों से पूछा, संसार की भलाई के लिए किया जाने वाला यज्ञ साधारण नहीं होता, इसीलिए इसका फल पाने वाला भी साधारण नहीं होना चाहिए। इस यज्ञ का फल आप किसे दे रहे हैं? सबसे पहले यह जानने का प्रयत्न कीजिए कि त्रिमूर्तियों में कौन सत्व गुण संपन्न है और कौन मोक्ष फल का दाता है, अतः यज्ञ का फल किसे देना चाहिए। मुनियों ने कहा, नारद, तुम बहुत बुद्धिशाली हो, अतः तुम ही बताओ, ब्रह्मा, विष्णु और महेश में से किसको यज्ञ का फल देना चाहिए? एक सृष्टि करता है, दूसरा पालन करता है और तीसरा रुद्र मूर्ति है। तीनों ही एक दूसरे से कम नहीं, अतः इनकी परीक्षा कर लेनी चाहिए। इस कार्य के लिए भृगु ऋषि ही श्रेष्ठ है, क्योंकि जैसे भगवान शिव का तीसरा नेत्र ललाट पर है, इनका तृतीय तपोनेत्र चरण में है। त्रिमूर्ति में कौन श्रेष्ठ है, इसकी परीक्षा के लिए भृगु ऋषि मान गए। भृगु ऋषि द्वारा ब्रह्मा, विष्णु और शिव की परीक्षा। सर्वप्रथम भृगु ऋषि सत्यलोक गए, जहाँ ब्रह्मा जी वरुण, अग्नि आदि दिक्पालों से सृष्टि के संबंध में चर्चा कर रहे थे। भृगु ऋषि काफी देर तक ब्रह्म सभा में खड़े रहे, किंतु किसी ने भी उनकी ओर ध्यान नहीं दिया। क्रोधित होकर भृगु ऋषि ने कहा, ब्रह्मदेव, तुम सृष्टा होने के गर्व से इतने अंधे हो रहे हो कि चार सिर और आठ आंखों के होते हुए भी तुम्हें अतिथि दिखाई नहीं देता। तुम में रजोगुण की प्रधानता है। अतिथि के अपमान के लिए मैं तुम्हें श्राप देता हूँ। पृथ्वी पर कहीं भी न तो तुम्हारी पूजा होगी और न ही मंदिर होगा। इसके बाद भृगु ऋषि कैलाश चले गए, जहाँ भगवान शिव अपनी पत्नी पार्वती के साथ अंतःपुर में भोगानुभव कर रहे थे।
बाहर गणेश जी, कार्तिकेय जी और समस्त शिवगण कोई उत्सव मना रहे थे। किसी ने भी भृगु ऋषि को नहीं पहचाना। क्रोधित होकर भृगु ऋषि सीधे अंतःपुर में प्रवेश कर गए, जिस पर शिव भी उन पर क्रोधित हो उठे। भृगु ऋषि ने सोचा कि इनमें तामस गुण ही है, इसीलिए शिव जी को श्राप देते हुए कहा, तुम्हारी किसी भी मंदिर में मूर्ति नहीं होगी, सब जगह तुम लिंग ही लिंग हो जाओ। अब भृगु ऋषि बैकुंठ लोक में पहुँचे, जहाँ वहाँ भगवान विष्णु से सैया पर शयन कर रहे थे और लक्ष्मी जी उनके चरण सेवा कर रही थी। यह देखकर भृगु ऋषि का पारा और चढ़ गया। उन्होंने भगवान विष्णु के वक्ष पर चरण प्रहार करते हुए कहा, हमारे आने पर भी तुम सोते हो, उठो। भृगु ऋषि के चरण प्रहार से विष्णु जी से सैया से उतरकर उनके चरण पकड़ लिए और लक्ष्मी जी को उनके लिए पाद अर्ध आदि लाने के लिए कहा। भगवान विष्णु ने कहा कि क्षमा करो महात्मन, कौस्तुभ आदि से युक्त हारों को पहनने से मेरी छाती बहुत कठोर है। इस तरह पदाघात से आपके सुकुमार चरण को कितना कष्ट हुआ होगा। मुझे अपना दास समझकर क्षमा करना, मैं आपके चरण छूता हूँ। भगवान विष्णु ने भृगु ऋषि का पाँव हाथ में लेकर उनके तपो नेत्र को अपने उंगलियों से खींचकर सागर में फेंक दिया, जिससे भृगु ऋषि का सारा गर्व जाता रहा। भृगु ऋषि ने कहा, आपको लात मारकर मैंने बड़ा पाप किया, मेरे दोष को क्षमा करे। भगवान विष्णु ने कहा, तुम दुखी मत हो, तुम्हारे मन की बात और आने का कारण मैं जानता हूँ। तुम्हारे कारण हमारा महत्व संसार में विदित होगा। भृगु ऋषि ने भगवान विष्णु से यज्ञ का फल स्वीकार करने की प्रार्थना की, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया। भृगु ऋषि ने भूलोक में जाकर समस्त ऋषियों को भगवान विष्णु का महत्व बताकर यज्ञ फल उन्हें समर्पित करने के लिए कहा। लक्ष्मी जी का रूठ कर भूलोक में आना। भृगु ऋषि के कार्य से भगवान विष्णु के वक्षस्थल में रहने वाली लक्ष्मी जी क्रोधित हो गई और बोली, चौदह भुवनों के स्वामी और समस्त देवताओं से पूजित आपको लात मारने का उस ब्राह्मण का इतना साहस, यही नहीं, यह वक्षस्थल मेरा निवास स्थान है। इस पर लात मारने का मतलब है मुझे लात मारना। उसे दंड देने की जगह आपने उनसे क्षमा मांगी। यह देखकर मेरा तो दिल जल रहा है। पर पुरुष से अपमानित होकर जीवित रहने की अपेक्षा नाक बंद करके तपस्या कर लेना अच्छा है। भगवान विष्णु ने लक्ष्मी जी को बहुत समझाया कि भक्तों के मन की बात को जानना बहुत कठिन है। वे किसी महान कार्य के लिए यहाँ आए थे। संतान के कार्य से माता पिता क्यों नाराज़ होंगे? तुमको शांत हो जाना चाहिए। परंतु लक्ष्मी जी ने कहा, मैं उन्हें क्षमा नहीं कर सकती। अगर आप उसे दंड नहीं दे सकते तो मैं बैकुंठ में नहीं रहूँगी। उस दुष्ट ने हम दोनों को अलग किया है, इसीलिए मैं समस्त ब्राह्मण जाति को श्राप देती हूँ कि ब्राह्मण भूलोक में वेदोक्त कर्मों से हीन और दरिद्र बनकर विद्याओं को बेचते हुए जीवन यापन करेंगे।
लक्ष्मी जी भूलोक में आकर गोदावरी नदी के किनारे कोल्हापुर में एक कुटी बनाकर तपस्या करने लगी। पत्नी वियोग में भगवान विष्णु का पृथ्वी पर आना। लक्ष्मी जी के बैकुंठ छोड़ते ही वहाँ की शोभा जाती रही। चारों ओर दरिद्र देव का राज्य हो गया। पत्नी के वियोग में भगवान विष्णु भी एक दिन बैकुंठ छोड़कर भूलोक आ गए और पत्नी को ढूंढते ढूंढते शेषाद्री यानी कि शेषांचल पहुँच गए। इसे शेषांचल इसीलिए कहते हैं क्योंकि भगवान शेष यानी कि शेषनाग यहाँ पर पर्वत रूप में स्थित है। इस पर्वत को तिरुमले या फिर तिरुमाला भी कहते हैं, जिसका अर्थ है श्रीयुक्त पर्वत। धरती पर पैर रखते ही भगवान विष्णु को भी भूख, प्यास आदि मानवीय तत्व प्रभावित करने लगे। एक दिन थकान के कारण वे एक इमली के पेड़ के नीचे शयन करने के उद्देश्य से जा छिपे। बैकुंठ उजड़ गया। यह जानकर नारद जी ने ब्रह्मा जी से कहा, आपके कहे अनुसार मैंने कार्य कर दिया। लक्ष्मी जी और विष्णु जी दोनों ही भूलोक चले गए। निद्रा और आहार के बिना भगवान विष्णु सूख कर कांटा हो गए हैं, इसीलिए आप उन्हें आहार देने की व्यवस्था कीजिए। ब्रह्मा जी भगवान शंकर को साथ लेकर लक्ष्मी जी के पास पहुँचे और बोले, निद्रा और आहार के बिना भगवान विष्णु आजकल शेषाद्री पर एक पेड़ के खोखड़ एक पेड़ के खोडर में रह रहे हैं, उनकी रक्षा होनी चाहिए। हम दोनों गाय और बछड़े का रूप धारण करेंगे और आप ग्वालिन बनकर हमें चोल देश के राजा को बेच दीजिए। हम उस राजा की गायों के साथ रहकर श्री हरि को प्रतिदिन दुग्ध पान कराएँगे। लक्ष्मी जी ने बात मान ली। शेषाद्री यानी कि वेंकटाचलम उन दिनों चोल राजा के अधीन था। उसी क्षण ब्रह्मा जी गाय और शिव जी बछड़ा बन गए और लक्ष्मी जी ग्वालिन बनकर चोल राजा के पास पहुँची। गाय और बछड़ों के सौंदर्य से आकर्षित होकर राजा रानी ने उन्हें खरीद लिया। लक्ष्मी जी का काम पूरा हो गया। चोल राजा ने ग्वाले से कहा कि नई गाय का दूध दूह कर राजकुमार के लिए ले लाया करो। चोल राजा के पास हजारों गायें थीं। ग्वाला उस गाय और बछड़े को भी अन्य गायों के साथ शेषांचल पर चरने के लिए ले जाता था। पर वह गाय घास न चरकर अकेले ही उस इमली के पेड़ के खोडर में जाकर दूध की धार डालने लगी। इससे सोते हुए भगवान विष्णु जाग गए और गाय को ब्रह्मा जानकर दूध पीने लगे। वह गाय गौशाला में आकर दूध नहीं देती थी। इस पर राजा ने ग्वाले को चोर कहते हुए दंड देने की बात कही। एक दिन जब वह गाय बछड़े के साथ वाल्मीकि पर जाकर दूध की धार देने लगी तो ग्वाले ने छुपकर उन्हें ऐसा करते हुए देख लिया।
उसने क्रोध में आकर गाय को मारने के लिए अपनी कुल्हाड़ी उठाई। तभी उस परोपकारी गाय को बचाने के लिए भगवान विष्णु बीच में आ गए और कुल्हाड़ी उनके सिर पर जा लगी, जिससे रक्त बहने लगा। यह देखकर ग्वाला बेहोश हो गया। किसी ने राजा को इस घटना की खबर दी। राजा ने जाकर देखा कि उस पेड़ के खोडर से रक्त बह रहा है। राजा को देखकर भगवान विष्णु खोडर से बाहर आ गए और बोले, सेवकों के पाप का फल राजा को भोगना पड़ता है। आज से तुम पिशाच हो जाओ। चोल राजा भगवान के चरणों पर गिरकर गिड़गिड़ाने लगा। तब करुणा करके भगवान विष्णु ने कहा, मेरा श्राप व्यर्थ नहीं जाएगा, किंतु तुम इस देह को छोड़कर इसी चोल वंश में आकाश राज के रूप में जन्म लोगे और अपनी पुत्री पद्मावती का मेरे साथ विवाह कराओगे। उस अवसर पर तुम मुझे एक ब्रज किरीट भेंट करोगे, उसे मैं प्रत्येक शुक्रवार को धारण करूँगा। उस दिन तुम श्राप से मुक्त हो जाओगे। तभी ग्वाले की मूर्छा टूटी, किंतु वह अंधा हो गया। वह भी भगवान के चरणों पर गिर पड़ा। तब दया करके भगवान ने कहा कि मैं कुछ समय के बाद इस पर्वत पर मूर्ति रूप धारण करूँगा, तब तक तू यहीं अंधा बनकर रह। मेरे अवतार लेते ही तेरी आंखें ठीक हो जाएगी। कलयुग में भगवान विष्णु का वेंकटेश्वर अवतार। ग्वाले के कारण श्री हरि के सिर पर चोट लगी थी। वे शेषाद्री पर ही घूम घूम कर औषधि की खोज कर रहे थे कि देवलोक से देवगुरु बृहस्पति ने आकर उनसे कहा, आप भक्तों के कल्याण के लिए कितने कष्टों का सामना कर रहे हैं। इस घाव की सर्वोत्तम औषधि है मदार की रुई को गुलर के पेड़ के दूध में भिगोकर घाव पर लगा दीजिए। ऐसा करने पर वह एक सप्ताह में ठीक हो जाएगा। भगवान विष्णु औषधि की खोज करते हुए शेषाद्री पर वराह स्वामी के आश्रम में पहुँचे। वराह स्वामी ने उनका आदर सत्कार कर वेंकटाचल पर रहने के लिए जगह दे दी और कहा, मेरे पास वकला देवी नाम की एक भक्तिन है, वह माता की तरह आपकी सेवा करती रहेगी, उसे आप अपने पास रहने दीजिए। बकुला देवी। बकुला देवी कृष्णावतार में माता यशोदा थी, जो श्री कृष्ण का विवाह न देख सकी थी। श्री कृष्ण ने उन्हें वरदान दिया था कि कलयुग में मैं एक नौजवान के रूप में तुम्हारे पास आऊँगा, तब तुम मेरी शादी देखोगी। बकला देवी ने कहा कि आज से तुम मेरे पुत्र हो, मैं तुम्हें श्रीनिवास के नाम से पुकारूंगी। बकुला देवी ने जड़ी बूटियां लाकर भगवान श्रीनिवास के घावों पर लगा दी। वे अच्छे अच्छे फल, कंद मूल आदि जंगल से लाकर श्रीनिवास जी को खिलाती थी। चोल राज्य के राजा का नाम आकाश राज और उनकी पत्नी का नाम धरणी देवी था। आकाश राज के छोटे भाई का नाम तोड़मान था। दोनों भाइयों के कोई संतान नहीं थी, इसीलिए उन्होंने यज्ञ करने के लिए जमीन जोती। एक स्थान पर हल अटक गया। उस ज, जब ज़मीन खोदी तो वहाँ पर एक सोने का संदूक मिला। संदूक को खोलने पर उसमें सहस्त्र दलों वाला एक कमल और उस पर लेटी हुई विद्युत के समान दीप्तमान एक बालिका मिली। उस बालिका को पाकर राजा रानी के हर्ष का पारावार न रहा। पद्म में मिलने के कारण ब्राह्मणों ने उनका नाम पद्मावती रखा। पद्मावती के मिलने के बाद धरणी देवी को वसुदान नाम का पुत्र हुआ। पद्मावती दिनों दिन शुक्ल पक्ष के चंद्रमा के समान बढ़ने लगी। एक दिन नारद जी आकाश राज से मिलने आए तो राजा ने उन्हें पद्मावती के लिए योग्य वर बताने के लिए कहा। नारद जी ने कहा, आपको दामाद की खोज करने की आवश्यकता नहीं है। आपकी पुत्री लक्ष्मी जी के अंश को लेकर पैदा हुई है। राम अवतार में वेदवती को भगवान राम द्वारा दिए गए वर के अनुसार वही वेदवती आपके यहाँ पद्मावती के रूप में अवतरित हुई है। भगवान विष्णु के साथ ही पद्मावती का विवाह होगा। वह शुभ घड़ी बहुत ही निकट आ रही है। एक दिन भगवान श्रीनिवास बकला देवी की आज्ञा लेकर आखेट के लिए वन में गए। वहाँ एक हाथी का पीछा करते हुए वे दूर निकल गए। कुछ ही देर बाद हाथी तो ओझल हो गया और पानी की तलाश में श्रीनिवास जी एक सरोवर के समीप आए। वहाँ उद्यान में पद्मावती अपनी सखियों के साथ खेल रही थी। पद्मावती और श्रीनिवास जी एक दूसरे को देखकर प्यार में पड़ गए। श्रीनिवास जी के जाने के बाद महल में पद्मावती न खाती थी, न पीती थी और न ही सोती थी। इधर आश्रम में श्रीनिवास जी की हालत भी ऐसी ही थी। एक दिन श्रीनिवास ने अपने दिल की बात बकुला देवी को बता दी और उन्हें आकाश राज के पास जाकर पद्मावती से विवाह करा देने की प्रार्थना की। बकुला देवी के जाने के बाद आकाश राज अपने गुरु सुख योगी के पास जाकर श्रीनिवास और पद्मावती के विवाह के बारे में सलाह लेने गए। सुख योगी ने कहा, शेषाद्रि पर रहने वाला श्रीनिवास साधारण मानव नहीं है, वह तो साक्षात श्रीहरि है। तुम्हारे पूर्व जन्म के पुण्यों के कारण वे तुम्हारे दामाद बनने जा रहे हैं। उन्हीं के दर्शन के लिए हम जैसे कई लोग जैसे कई जन्मों से तपस्या कर रहे हैं। राजा ने तुरंत देवगुरु बृहस्पति को बुलाकर शादी के लिए लग्न पत्रिका लिखवाई। वैशाख शुक्ल दशमी शुक्रवार को हुआ श्रीनिवास और पद्मावती का कल्याण महोत्सव, यानी कि विवाह महोत्सव। श्रीनिवास और पद्मावती के कल्याण महोत्सव के लिए आदिशेष, गरुड़, ब्रह्मा, शंकर, नारद, कुबेर जी आदि सभी देवता आ गए। श्रीनिवास ने नारद जी से कहा, लक्ष्मी मुझे छोड़कर चली गई है, इसीलिए मैं बड़ी ही निर्धन अवस्था में हूँ। आप कृपा करके कोई ऐसा उपाय सोचिए जिससे मैं अपने विवाह के लिए धन जुटा सकूँ। जब सभी देवताओं की सभा बैठी थी तब नारद जी ने कुबेर जी से कहा कि आप श्रीनिवास और पद्मावती के विवाह के लिए पर्याप्त धन देकर सहायता कीजिए। स्वामी उस धन को सूद के साथ चुका देंगे।
कुबेर ने तुरंत नारद जी की बात मान ली। भगवान श्रीनिवास ने एक पत्र लिखा कि मैंने कुबेर से अपने विवाह खर्च के लिए एक करोड़ चौदह लाख निष्क लिए हैं, जिन्हें मैं सूद सहित लौटा दूँगा। ब्रह्मा, शंकर और अश्वत्थ ने उस पत्र पर साक्षी के रूप में हस्ताक्षर किए। शुभ मुहूर्त में विवाह की समस्त विधियाँ संपन्न हुई। देवताओं ने नवदंपति पर पुष्प वर्षा की और महामुनियों ने आशीर्वाद दिया। विदा के समय श्रीनिवास ने आकाश राज से कहा कि आपने मुझे सदा के लिए अपना आभारी बनाया है, अतः कोई वर मांग लीजिए। आकाश राज ने कहा, मुझे यह वर दीजिए कि मैं कभी भी आपके नाम स्मरण को ना भूलूं। भगवान श्रीनिवास ने कहा कि मैं आपको सायुज्य मोक्ष प्रदान करता हूँ। सबसे विदा लेकर भगवान श्रीनिवास और पद्मावती जी अगस्त्य मुनि के आश्रम में गए। विवाह के बाद नवदंपति को छह मास तक पर्वत पर नहीं चढ़ना चाहिए, इसीलिए भगवान श्रीनिवास और पद्मावती जी छह महीने तक अगस्त्य आश्रम में रहे। सभी देवता अपने अपने लोक को चले गए। आकाश राज की मृत्यु के बाद एक दिन टोडमान अगस्त्य आश्रम में आए और श्रीनिवास से कोई सेवा बताने के लिए कहा। भगवान श्रीनिवास ने कहा, शेषाद्रि पर वराह स्वामी ने मुझे जो स्थान दिया है, वहाँ पर मेरे लिए ऐसे मंदिर का निर्माण कराओ जिसमें लक्ष्मी और पद्मावती के रहने की योग्यता हो। इसमें गोपुर, शिखर, सिंहद्वार, ध्वजा मंडप, धान्यशालाएँ, पाकशालाएँ, गौशाला और फूलों की बावली बनवाओ। भगवान की आज्ञा मानकर तोडमान ने शेषाद्रि को दूसरा बैकुंठ बना दिया। शुभ मुहूर्त में श्रीनिवास और पद्मावती जी ने आनंद निलय में प्रवेश किया। उस समय ब्रह्मा जी ने कहा, स्वामी, लोक कल्याण के लिए आप वर दीजिए कि जो भक्त आपके निवास शेषाद्रि पर आए, उनके पाप दूर हो जाए। मैं आपकी सन्निधि में दो अखंड ज्योतियाँ जलाऊँगा। ये ज्योतियाँ लोक कल्याण के लिए सदा आपकी सन्निधि में जलती रहेगी। आप कलयुग के अंत तक इसी वेंकटाचल पर निवास कीजिए और अपने भक्तों को दर्शन देते रहिएगा। अब मैं जो ब्रह्म उत्सव करूँगा उसे स्वीकार कीजिए। श्रीनिवास ने ब्रह्मा जी की बात स्वीकार कर ली। उस दिन से उस स्थान का नाम वेंकटाचलम हो गया। लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु में कलह का कारण नारद जी ही थे। अतः नारद जी लक्ष्मी जी के पास कोल्हापुर पहुँचे और कहा, क्यों आप आनंद धाम वैकुंठ को छोड़कर इन जंगलों में निद्रा और आहार के बिना धूप जाड़ा सहते हुए कब तक तपस्या करती रहेंगी? नारद जी ने उन्हें भगवान श्रीनिवास और देवी पद्मावती के विवाह की बात बताई। यह सुनते ही लक्ष्मी जी को मानो काठ मार गया। वे नारद जी सहित वेंकटाचलम पहुँची। भगवान श्रीनिवास ने अचानक लक्ष्मी जी को देखा तो समझ नहीं पाए कि यह स्वप्न है या सत्य। पद्मावती जी भी नहीं समझ पाई कि यह कौन स्त्री है।
पद्मावती जी भी नहीं समझ पाई कि यह स्त्री कौन है। दोनों सोतों में झगड़ा होने लगा। भगवान श्रीनिवास की दशा जाल में फंसे पक्षी के समान थी, न इधर चैन न उधर चैन। थोड़ी देर में दिव्य ज्ञान से लक्ष्मी जी को सारी बात समझ में आ गई और उन्होंने कहा कि अब हम सगी बहनों की तरह रहेंगी। भगवान श्रीनिवास ने लक्ष्मी जी को कुबेर से लिए कर्ज की बात बताई और कहा, कलयुग में तुम मेरे भक्तों को धन संपत्ति प्रदान करती रहो, जिससे वे अनेक पाप करके विपत्तियों में फंस जाएँगे। फिर मैं उन्हें स्वप्न में उपाय बताऊँगा, जिससे वे मेरी मनौती करके भेंट चढ़ाएँगे। वह धन मैं कुबेर को सूद के रूप में दे दूँगा। यह तुमको कलयुग के अंत तक करना पड़ेगा, फिर हम वैकुंठ जाकर सुख से रह सकते हैं। तब तक तुम पद्म सरोवर में स्थित रहकर भक्तों की रक्षा करती रहो, किंतु तुम अपने एक स्वरूप से मेरे बाएँ वक्षस्थल पर रहो, पद्मावती जी को दाहिने वक्षस्थल में रहने दो। भगवान ने लक्ष्मी जी और पद्मावती जी को अपने आलिंगन में लेकर अपने दाएँ और बाएँ वक्षस्थल में रख लिया। भगवान श्री हरि जगत के कल्याण के लिए भूलोक आए थे। वे सात कदम पीछे चले, तभी एक भयंकर ध्वनि हुई और वे शिला विग्रह में परिवर्तित हो गए। तभी आकाशवाणी हुई, अब से मैं कलयुग के अंत तक वेंकटेश्वर स्वामी के नाम से इसी रूप में रहूँगा। अपने भक्तजनों की मनोकामना पूरी करना ही मेरा व्रत है। स्कंद पुराण के अनुसार उन वेंकटाचल निवासी भगवान श्री हरि का दो घड़ी भी चिंतन करने वाला मनुष्य अपनी 21 पीढ़ियों का उद्धार करके विष्णु लोक में सम्मानित होता है। दोस्तों, कलयुग में श्री हरि वेंकटाचल पर साक्षात निवास कर रहे हैं। भगवान की कृपा से हम सभी उनका दर्शन अवश्य कर सके, ऐसी भगवान से मनोकामना करते हुए उनसे प्रार्थना करते हैं। भगवान सभी की मनोकामनाएँ पूरी करे और अपने दर्शन दे। दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।